स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अटेंटिव बैठना है, टॉपिक बहुत आसान है। इसमें वैसे तो ATOMIC SPECTRA यानी जो लाइमन बाल्मर सीरीज वगैरह के बारे में आइडिया है, लेकिन इसमें हम बोहर एटॉमिक मॉडल को भी कवर अप करेंगे ताकि पूरे का पूरा सीक्वेंस जो है वो हमारा बिल्डअप हो जाए। तो ATOMIC SPECTRA में जो हमें कोर्स कंटेंट कहा है MDCAT ने, वो तो उसने कहा है जी ATOMIC SPECTRA, और उसमें भी स्पेसिफिकली जो लाइन स्पेक्ट्रम है या जिसे हम ATOMIC SPECTRA भी कहते हैं, उसको आपने स्टडी करना है, उसको अंडरस्टैंड करना है। तो इसमें बच्चों आगे बढ़ते हैं तो मेन लेक्चर की तरफ आते हैं हम सीधा, ठीक है। ये क्वेश्चंस जो हैं ये मैं आपकी, आपके लिए छोड़ दूंगा। स्पेक्ट्रोस्कोपी पे से शुरू करते हैं। स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या चीज़ है बच्चों? आप सबको इतना तो पता है ना कि जब भी किसी एटम में कोई इलेक्ट्रॉन हायर ऑर्बिट से लोअर ऑर्बिट में जंप करता है तो वो एक पैकेट ऑफ एनर्जी रिलीज करता है, जिसको हम आम जबान में फोटॉन ऑफ लाइट या क्वांटा ऑफ लाइट भी बोलते हैं। अब ये जो लाइट है ये automatically according to the equation E is equal to H C by lambda एक अदद वेवलेंथ रखता है। अब ये वेवलेंथ और दूसरी बात, ये ट्रांजिशन कितनी मर्तबा हुआ है, जितनी मर्तबा होगा उतने नंबर ऑफ फोटॉन्स जो हैं वो एमिट होंगे, और इन नंबर ऑफ फोटॉन्स को हम नाम देंगे किस चीज का, इंटेंसिटी का। तो दो वर्ड्स पे ध्यान दें, एक इंटेंसिटी और एक वेवलेंथ। अब आ जाएं डेफिनेशन पर। The branch of physics which deals with the investigation of wavelengths and intensities of electromagnetic radiations emitted or absorbed by atoms, this branch of physics is known as spectroscopy. Spectroscopy के वर्ड से हम पिक करते हैं वर्ड स्पेक्ट्रम। स्पेक्ट्रम एक कॉम्बिनेशन ऑफ वेवलेंथ्स हो सकता है। फर्ज करें एक गरज चमक के साथ बारिश हुई है, उसके बाद धूप निकली है, तो धूप में आपको रेनबो नजर आ रही है। तो रेनबो क्या है? रेनबो हमारे पास डिफरेंट काइंड्स ऑफ वेवलेंथ्स हैं और जो एक बहुत खूबसूरत सा पैटर्न बनाती है एनवायरनमेंट में बच्चों, इसको हम बोलते हैं सोलर स्पेक्ट्रम, सूरज से बनने वाला स्पेक्ट्रम। अब यहाँ पे एक बात ध्यान में रखें, जो सूरज है वो एक हॉट बॉडी है और हॉट बॉडी रेडिएशन एमिट करती है, ये हम चैप्टर 19 ब्लैक बॉडी में पढ़ते हैं। और उससे अगली बात ये देखें, रेनबो में आपको सारे कलर्स मिलते हैं, वॉयलेट से लेके रेड तक सेवन के सेवन कलर्स, यानी कोई कलर इसमें मिसिंग नहीं है, कोई कलर मिसिंग नहीं है। इसका मतलब है ये कॉन्टिन्यूस पैटर्न में है। तो बच्चों solar spectrum is also known as continuous spectrum, ठीक है। टाइप्स ऑफ स्पेक्ट्रम हम देख रहे हैं, तो सोलर स्पेक्ट्रम किस टाइप में आ जाता है? कॉन्टिन्यूस स्पेक्ट्रम। या आप और कंसाइज कर लें तो जितने भी ब्लैक बॉडी स्पेक्ट्रम्स होते हैं, ये सारे के सारे क्या होते हैं? कॉन्टिन्यूस स्पेक्ट्रम्स होते हैं। <clears throat> इसके बाद आते हैं हम emission and absorption spectrum. For example हमारे पास एक लाइट है जो सेवन के सेवन कलर्स अपने अंदर रखती है, यानी कॉन्टिन्यूस स्पेक्ट्रम है। उस कॉन्टिन्यूस स्पेक्ट्रम को, यहाँ पे कॉन्टिन्यूस स्पेक्ट्रम है, उस कॉन्टिन्यूस स्पेक्ट्रम को बच्चों अगर हम लेट से ये बल्ब है, ये कॉन्टिन्यूस लाइट एमिट करता है, तो एक कोल्ड गैस, कोल्ड गैस का मतलब है ऐसी गैस जिसके तमाम एटम्स अपने किस स्टेट में हो, ग्राउंड स्टेट में। उससे बच्चों ये सेवन के सेवन कलर्स हम पास करते हैं, लेकिन ना आगे जब ये लाइट एमिट होती है तो इसमें से सिर्फ लेट से फॉर एग्जांपल तीन कलर्स आगे आ पाते हैं और जो बाकी कलर्स हैं फोर वो इधर एब्जॉर्ब हो गए। अब सामने जो हमारे पास स्पेक्ट्रम बनेगा उसमें चूँकि बहुत सी डार्क लाइंस आएंगी, ये डार्क लाइंस आएंगी, ये डार्क लाइंस क्यों आ रही हैं? क्योंकि इन जगहों पर जो वेवलेंथ्स थी वो तो गैस में एब्जॉर्ब हो गई, तो उन एब्जॉर्प्शन की बिना पर बच्चों इन डार्क लाइंस की वजह से इस स्पेक्ट्रम को क्या कहा जाएगा? Absorption spectrum of the gas. लेकिन ये जो चार वेवलेंथ्स अंदर एब्जॉर्ब हुई हैं ये सदाबहार इसमें नहीं रहेंगी, यही चार वेवलेंथ्स दोबारा से री इमिट होंगी और जब हम इनको स्क्रीन पर ऑब्टेन करेंगे तो बच्चों जहां जहां ये डार्क स्पॉट्स थे उन उन जगहों की वेवलेंथ्स री इमिट होंगी एटम में से, और जो स्पेक्ट्रम देंगी वो चूंकि फोटॉन्स के इमिट होने की वजह से बना है, लिहाजा इसको बोलते हैं एमिशन स्पेक्ट्रम और इसी को बोलते हैं एटॉमिक स्पेक्ट्रा। वैसे तो दोनों को कुल मिला के बोलते हैं एटॉमिक स्पेक्ट्रम, लेकिन एटॉमिक स्पेक्ट्रम में हमें ज्यादा एम्फेसाइज किस पे करना है? एमिशन स्पेक्ट्रम पे। क्यों? क्योंकि बच्चों एमिशन स्पेक्ट्रम जो है ये हमें इंफॉर्मेशन देता है कि हम किस टाइप ऑफ गैस के साथ इंटरेक्शन कर रहे हैं। कैसे देता है इंफॉर्मेशन? आपका जो थंब इंप्रेशन है आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर लगाते हैं तो अनलॉक होता है, कोई और लगाए तो अनलॉक नहीं होता। इसका मतलब है कि आपका थंब इंप्रेशन आपका यूनिक इंप्रेशन है जो सिर्फ आप रखते हैं और कोई नहीं रखता। सेम इसी तरह बच्चों ये जो गैसेस का या एलिमेंट्स का लाइन स्पेक्ट्रम होता है ये उनका यूनिक स्पेक्ट्रम होता है। HYDROGEN है तो उसका स्पेक्ट्रम और होगा, हीलियम का स्पेक्ट्रम और होगा, लिथियम का और होगा, और ये स्पेक्ट्रम्स बदलते चले जाएंगे क्योंकि आपके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी बदलते चले जाएंगे। जैसा कि आपको मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूं, HYDROGEN का emission spectrum, helium, lithium, beryllium. आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन्स की तादाद बढ़ रही है, जो हमारे पास इमिटेड लाइंस हैं उनकी तादाद भी बढ़ती चली जा रही। बोरॉन, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ठीक है, फ्लोरीन, नियॉन, आयरन। अब देखें आयरन कितना रिच है अपनी एटॉमिक स्पेक्ट्रल लाइंस में, ठीक है।
तो बच्चों ये जितने भी हमारे पास स्पेक्ट्रम्स आ रहे हैं, साइंस इनको स्टडी करती है और इनके पैटर्न्स को नोट कर लेती है। नोट करने से क्या होता है, देखें आयरन सिर्फ ज़मीन पर ही तो मौजूद नहीं है, स्पेस में भी तो किसी प्लेनेट पर, किसी सूरज में आयरन हो सकता है। तो आयरन, एक्साइटेड स्टेट आयरन जब कोई लाइट एमिट करेगा, वो लाइट हम ज़मीन तक रिसीव करेंगे और जब हम उसकी स्पेक्ट्रोस्कोपी करेंगे और हमें ये पैटर्न मिल गया तो हम आइडेंटिफाई कर लेंगे कि स्पेस में उस ऑब्जेक्ट के ऊपर कौन सा एलिमेंट एग्जिस्ट करता है, आयरन एग्जिस्ट करता है। ये कहानी इंटरेस्टिंग इसलिए भी है कि ऊपर जो हीलियम गैस जिसे आज हम जानते हैं, ये ज़मीन से पहले सूरज में डिटेक्ट हुई थी। सूरज की आने वाली रोशनी से पता चला कि HYDROGEN के अलावा एक और गैस अपना स्पेक्ट्रम हम तक भेज रही है। तो helium was identified in sun before it was identified on earth. तो यहाँ तक बच्चों मुझे बताएं, ओके रिपोर्ट दें कि आपको एमिशन स्पेक्ट्रम की समझ आई कि एमिशन स्पेक्ट्रम किसे कहते हैं। चलें, ओके, दैट्स गुड। अच्छा जी, अब ये तीन टाइप्स ऑफ स्पेक्ट्रम्स को आपने शॉर्ट लिस्ट करना है अपने माइंड में। Continuous spectrum known as black body spectrum, इसमें तमाम कलर्स एग्जिस्ट करेंगे। लाइन स्पेक्ट्रम जिसको हम ATOMIC SPECTRA भी कहते हैं, इसके आगे दो टाइप्स हैं, एब्जॉर्प्शन एंड एमिशन। हम आगे किसको स्टडी करने जा रहे हैं, एमिशन स्पेक्ट्रम को। और मॉलिक्यूल्स में से जो लाइट्स निकलती हैं बच्चों, वो टेक्सचर बनाती हैं, मतलब एक ही कलर के बहुत से डिफरेंट जो है ना टेक्सचर्स अपीयर होंगे। ग्रीन के डिफरेंट टेक्सचर्स हो जाएंगे, येलो के डिफरेंट डिफरेंट टेक्सचर हो जाएंगे। तो ऐसे जो स्पेक्ट्रम्स होते हैं वो मॉलिक्यूल्स में निकलते हैं और इनको हम बोलते हैं बैंड स्पेक्ट्रम। तो कॉन्टिन्यूस और बैंड ये सिर्फ for the sake of information है, ज्यादा हमने फोकस किस पे करना है, लाइन स्पेक्ट्रम पे। अब लाइन स्पेक्ट्रम पे आगे चलते हैं तो हम जाएंगे HYDROGEN एमिशन स्पेक्ट्रम पे। HYDROGEN एमिशन स्पेक्ट्रम में बच्चों <clears throat> आगे बढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ा सा एक रफ पिक्चर इसकी समझा दूं ताकि आगे जाकर चीज़ें बहुत आसान लगे, आपको मुश्किल ना लगे। HYDROGEN के अंदर कोई पूछे ना इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं तो आप जवाब देंगे एक, लेकिन कोई आपसे पूछे HYDROGEN में ऑर्बिट्स कितने हैं तो आप जवाब देंगे इन्फिनिटी। पहला ऑर्बिट, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, यहां तक बात चल रही है और एट लास्ट कौन सा ऑर्बिट आ जाएगा, इनफाइनाइट ऑर्बिट। ठीक है बच्चों, अब अगली बात फर्ज कर लेते हैं ये ऑर्बिट एन है और ये ऑर्बिट पी। एन कोई हायर ऑर्बिट है और पी उससे लोअर ऑर्बिट है। तो इलेक्ट्रॉन अगर एन ऑर्बिट में है और वो जंप करता है पी ऑर्बिट में, तो बच्चों उससे जो वेवलेंथ एमिट होगी उसका एक फॉर्मूला आपकी बुक पे लिखा है, मैं जिसकी जनरल फॉर्म लिख रहा हूँ। One over lambda equals to Rydberg's constant one over P square minus one over N square. Confirm कर दें मुझे, आपने ये फॉर्मूला पढ़ लिया हुआ? ओके, अब इसी फॉर्मूला से सारी कहानी आगे चलनी है बच्चों। वो कैसे?
एक तो यहाँ पर जो रिडबर्ग कांस्टेंट लिखा हुआ है, इसके बारे में एक बात पहले अपने पास नोट कर लें। वन ओवर आर अगर आप कैलकुलेटर पे, अच्छा पहले तो रिडबर्ग की वैल्यू क्या थी, one point zero nine seven four ten raise to power seven पर मीटर की वैल्यू याद रखनी। इस वैल्यू का अगर हम इनवर्स ले लेते हैं वन ओवर आर, तो याद रखना है ये तकरीबन तकरीबन आपके पास 92 नैनोमीटर्स एक वेवलेंथ देता है। ये फिगर जरा अपने पास ना नोट कर लें सब बच्चे, ये आपको बहुत काम आएगा आगे कि रिडबर्ग कांस्टेंट का अगर हम रेसिप्रोकल फाइंड कर लें वन ओवर आर, तो ये वैल्यू कैलकुलेटर पे तो तकरीबन 91 एंगस्ट्रॉम आती है, लेकिन 91 को किसी भी डिजिट से डिवाइड करना थोड़ा मुश्किल है, 90 को या 92 को डिवाइड करना आसान है। तो आप अपने जहन में रखें one over R is 92 nanometres. उसके बाद इस फॉर्मूला को हम फर्दर यूं भी लिख सकते हैं ना, one over lambda equals to Rydberg's constant. अब नीचे एलसीएम क्या आ जाएगा, एन स्क्वायर पी स्क्वायर, ऊपर क्या आ जाएगा N square minus P square, ठीक है। लेकिन बच्चों आंसर हमें वन ओवर लैम्डा को तो नहीं बताना होता, आंसर तो हमें बताना होता है लैम्डा का। तो इसी का रेसिप्रोकल ले लें लैम्डा, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एन स्क्वायर पी स्क्वायर, ऊपर N square minus P square, साथ क्या मल्टीप्लाई हो जाएगा, Rydberg's constant. And if you can see what I wanted to tell, n square p square over n square minus p square के साथ वन ओवर आर ही मल्टीप्लाई हो रहा है ना, तो क्या मैं वन ओवर आर की जगह लिख सकता हूँ 92 नैनोमीटर्स। तो बच्चों यहाँ पर मेरी जो भी कैलकुलेशन आएगी, मैं जैसे ही उसको 92 से मल्टीप्लाई करूंगा, मुझे जो भी आंसर मिलेगा वो किस में मिल जाएगा, नैनोमीटर्स में मिल जाएगा। तो मुझे बताएं आपको ये बात समझ आई सही से? ठीक है, गुड हो गया, चलें शाबाश। ये वाला हिस्सा जरा जहन में रखना है, खासकर ये फॉर्मूला ये आपको बड़ी जगहों पे यूज करना पड़ सकता है। तो एन स्क्वायर पी स्क्वायर बार बार पढ़ते रहना, N square P square over N square minus P square, N square P square over N square minus P square into या 92 नैनोमीटर कर लें या रिडबर्ग कांस्टेंट कर लें। अब उसके बाद जो स्पेक्ट्रल सीरीज हैं उनको थोड़ा सा आइडेंटिफाई कर लेते हैं। बच्चों ये हमारे पास 1 था, ये 2, ये 3, ये 4, लेट से आगे भी हम एक दो ऑर्बिट्स कंसिडर कर लेते हैं, ये 5 है, आगे 6, 7 अप टू इन्फिनिटी। तो बच्चों इलेक्ट्रॉन 2 से 1 में, 3 से 1 में, 4 से 1 में, 5 से 1 में, अल्टीमेटली इन्फिनिटी से 1 में फॉल करेगा। तो याद है ये कौन सी सीरीज थी, लाइमन सीरीज। इलेक्ट्रॉन किसी भी ऑर्बिट से 2 में फॉल करे तो कौन सी सीरीज, बाल्मर। इलेक्ट्रॉन किसी भी ऑर्बिट से 3 में फॉल करे तो ये कौन सी सीरीज थी? पास्चन। इसके बाद कौन सी सीरीज आएगी फोर के लिए? ब्रैकेट। फाइव के लिए पी फंड सीरीज। तो हमारे पास देखें, वन में फॉल करना लाइमन सीरीज, टू में फॉल करना बाल्मर सीरीज, थ्री में फॉल करना पास्चन सीरीज और फोर में ब्रैकेट सीरीज। यहाँ तक सीरीज के नाम याद हो गए। और उससे अगली बात, लाइमन सीरीज किस रीजन में एग्जिस्ट करती है? अल्ट्रा वायलेट रीजन में। बाल्मर किस में करती है? विजिबल रीजन में। पास्चन, ब्रैकेट और पी फंड, ये तीनों किस रीजन में एग्जिस्ट करती हैं? इंफ्रा रेड रीजन में। अब बच्चों आप मुझे कोई बता सकता है मुझे कि इनमें से सबसे ज्यादा एनर्जेटिक स्पेक्ट्रल रीजन कौन सा है? यस, वेरी गुड। हमारे पास जो इनमें सबसे ज्यादा एनर्जी वाला रीजन है वो लाइमन सीरीज है। वो कौन सा रीजन है जो सबसे पहले डिस्कवर हुआ था? शाबाश, ऑब्वियसली बाल्मर चूंकि नजर आता है तो डिस्कवर भी सबसे पहले ही होगा, वेरी सिंपल कॉमन सेंस, ठीक है। और वो कौन सा रीजन है जो विजिबल में एग्जिस्ट करता है? अगेन इसका आंसर भी बाल्मर सीरीज है। वो कौन से रीजन हैं जो इंफ्रारेड में एग्जिस्ट करते हैं? पास्चन, ब्रैकेट, फंड, ये तीनों किस में एग्जिस्ट करते हैं? इंफ्रारेड में, ठीक है। तो अब बात एक और भी बड़ी मजे की चीज है। देखें लाइमन सीरीज का नंबर क्या है? वन। बाल्मर का नंबर क्या है? टू। पास्चन का थ्री, ब्रैकेट का फोर, पी फंड का फाइव। इन सब के ये जो नंबर्स हैं ये बेसिकली किस वैल्यू पर आएंगे? पी की वैल्यू पर। लेकिन अगर लाइमन सीरीज का पी वन है तो एन तो वन नहीं ना होगा, N should be greater than one. Balmer series का नंबर टू है तो N should be greater than two, Paschen के लिए N should be greater than three, Brackett के लिए N should be greater than four और पी फंड के लिए N should be greater than five. ठीक है बच्चों, यहां तक ओके रिपोर्ट दे दें कि ये छोटी छोटी बातें आपको समझ आ गई। ठीक है। अच्छा, अब आपने इसके बाद काम करना कैसे है, मैं आपको ये भी बता दूं कि आपने काम कैसे करना है और जो मैंने लेक्चर बनाया हुआ वो भी मैं आपको बता दूंगा कैसे। यहाँ पे आपने <clears throat> सीरीज का नाम लिख देना है, यहाँ पे हम लिख लेंगे सीरीज का नेम, ठीक है। उसके बाद हम लिखेंगे उसका फॉर्मूला, उसके बाद हम लिखेंगे उसका पी क्या है, उसके बाद लिखेंगे उसका एन क्या है। <clears throat> इसके बाद हम एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज लिखेंगे, उसका लैम्डा मैक्सिमम क्या है और उसका लैम्डा मिनिमम क्या है, और फिर ratio of lambda maximum to lambda minimum क्या है, <clears throat> ठीक है। और फिर हम यहाँ पे एक टेबल में लिख देंगे कि उसका रीजन कौन सा है। ठीक होगी बात। आप देखें अब यहाँ पर अगर हम सीरीज पे आ जाएं तो सबसे पहली सीरीज हमारे पास कौन सी है? लाइमन सीरीज, दूसरी बाल्मर, तीसरी पास्चन, then Brackett, and then P Pfund. ठीक है। अच्छा, अब मैंने ये सारा टेबल नहीं आपको फिल करके देना, मैं आपको सिर्फ एक कोई एक <clears throat> रो जो है वो समझाऊंगा। आपको बना बनाया टेबल भी मैं सेंड करूंगा, उसमें सारा कुछ गिवन होगा, लेकिन हम सब-, सबसे पहले अंडरस्टैंड करते हैं। लेट से हम ये काम शुरू करते हैं बाल्मर सीरीज। अब बाल्मर सीरीज का फॉर्मूला है one over lambda equals to Rydberg's constant one over two square minus one over N square. ये हो गया इसका फॉर्मूला। अब बच्चों इसका जो पी है, वो जो पी की वैल्यू है वो हमारे पास है टू, और एन की वैल्यू यहाँ पे हम लिखेंगे it should be greater than two. अब आते हैं सबसे मजे की चीज जो है लैम्डा मैक्सिमम और लैम्डा मिनिमम। ये दोनों क्या चीजें हैं, तो इसको हम समझते हैं थोड़ा साइड पर। ये बच्चों मेरे पास पहला ऑर्बिट है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, और ये जो मैं बना रहा हूँ ये इनफाइनाइट ऑर्बिट है। वन टू थ्री और ये जाते जाते इन्फिनिटी। बच्चों आपको पता ना कि एनर्जी की इक्वेशन होती है एच सी बाय लैम्डा। अब एनर्जी जितनी या एनर्जी डिफरेंस जितना ज्यादा होगा, वेवलेंथ उतनी शॉर्ट यानी वेवलेंथ उतनी मिनिमम होगी, और एनर्जी का डिफरेंस जितना कम होगा वेवलेंथ उतनी ज्यादा, इसको लैम्डा मैक्सिमम भी कह सकते हैं, लैम्डा लॉन्गेस्ट भी कह सकते हैं। तो अब बाल्मर सीरीज है कौन सी सीरीज? ये सेकंड वन, इसको मैं हाईलाइट कर रहा हूं। देखिए बच्चों इसमें सबसे छोटा जंप कहां से लग सकता है? थ्री से। थ्री और टू का जो एनर्जी डिफरेंस होगा वो सबसे कम होगा, तो यहां से जो फोटोन एमिट होगा इस ट्रांजिशन से, उसको मैं नाम दूंगा किसका? लैम्डा मैक्सिमम का। जंप सबसे छोटा है, लिहाजा वेवलेंथ सबसे लॉन्गेस्ट होगी। और अगर इलेक्ट्रॉन इन्फिनिटी से टू में फॉल करता है तो ये जंप सबसे ग्रेटर है टू के लिए, लिहाजा इससे जो फोटोन एमिट होगा उसको मैं नाम दूंगा लैम्डा मिनिमम का। ठीक है, ये तो होगी इसकी कंसिडरेशन। यही काम आप बाकी तमाम सीरीज पे कर सकते हैं, बस सीरीज सेलेक्ट कर लेनी है। मैंने तो टू सेलेक्ट की है, जब आप वन सेलेक्ट करेंगे तो जंप छोटा टू से वन में होगा और बड़ा इन्फिनिटी से वन में हो जाएगा। ठीक है, लेकिन पहले पूरी कहानी को समझ लें। इस डायग्राम के बाद हम आते हैं कि when we try to find lambda maximum, तो फॉर्मूला लिखेंगे हम N square P square N square minus P square into Rydberg's constant. अब एन क्या है? थ्री स्क्वायर, पी क्या है? टू स्क्वायर, फिर three square minus two square और रिडबर्ग्स कांस्टेंट। तो lambda maximum is equal to nine multiply by four divided by nine minus four Rydberg constant. तो बच्चों ये क्या बन रहा है? Thirty six by five R. इस तरीके से भी वैल्यू लिखने को आ सकती है। ये हो गया इसका लैम्डा मैक्सिमम। और अगर मैंने इसको नैनोमीटर्स में कन्वर्ट करना हो तो now you should know कि थर्टी सिक्स बाय फाइव को मैं किससे मल्टीप्लाई कर सकता हूँ? नाइन्टी टू नैनोमीटर से। लेकिन मैं यहाँ पे आपको एक फ्लेक्सिबिलिटी भी बता रहा हूँ। मैंने आपसे कहा था कि वन ओवर आर का एक्चुअल आंसर नाइन्टी वन है, ठीक है। तो नाइन्टी टू अगर फाइव पे डायरेक्टली डिवाइड नहीं हो रहा तो आप नाइन्टी वन से एक डिजिट आगे जाने के बजाय पीछे आ जाएं, इसको नाइन्टी कर लें। अब तो आप इसको इजीली डिवाइड कर सकते हैं ना। आपका एक्यूरेट आंसर तो नहीं आएगा, लेकिन जो भी आंसर आएगा वो आपके एक्यूरेट आंसर के नियरेस्ट आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पे अगर कोई आपके पास ऑड नंबर आ जाए तो आप इसको नाइन्टी कर लें, अगर आपके पास कोई इवन नंबर आ जाए तो आप इसको नाइन्टी टू से सॉल्व कर लें, ठीक है बच्चों। यहाँ तक मुझे बताएं लैम्डा मैक्सिमम की सबको समझ आ गई। और अब आते हैं लैम्डा मिनिमम पे। <clears throat> Lambda minimum पहले तो फॉर्मूला लिख लेते हैं। लैम्डा मिनिमम के लिए पहले आप वही फॉर्मूला लिखें जो शुरू वाला फॉर्मूला था, one over lambda Rydberg's constant one over P square minus one over N square. तो बच्चों वन ओवर लैम्डा मिनिमम, यहाँ पे पी की जगह तो टू आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे एन क्या है? Infinity. And you all know that one over infinity is equal to zero, something minus zero remain something. आपके पास वन ओवर लैम्डा मिनिमम का आंसर आर बाय फोर आ रहा है, जिसको हम इन्वर्ट कर देंगे तो lambda minimum basically four by R हो जाएगा। अब फोर बाय are में आपको एक खास बात नजर आ रही बच्चों, टू का स्क्वायर क्या होता है? फोर। तो क्या मैं बाल्मर सीरीज के लिए, जिसका नंबर क्या होता है टू, लैम्डा मिनिमम फाइंड कर रहा हूं, तो ये आंसर आ रहा है two square by R. Paschen के लिए बच्चों ये क्या होगा? पास्चन का नंबर क्या होता है? थ्री। तो पास्चन का लैम्डा मिनिमम क्या होगा? That would be three square by R. Brackett का four square by R, Pfund का फाइव स्क्वायर बाय are और लाइमन का वन स्क्वायर बाय are. तो लैम्डा मिनिमम की कैलकुलेशन चूंकि है ही इतनी आसान कि हमने सारों का लैम्डा मिनिमम निकाल लिया, बट लैम्डा मैक्सिमम के लिए थोड़ा सा खपना पड़ेगा, क्योंकि लैम्डा मैक्सिमम पे बच्चों ये वाला फॉर्मूला लगना है और ये सॉल्व करके ही आंसर निकलेगा। ठीक है, तो अब देखें टेबल पे वापस आते हैं। टेबल पे वापस आ जाएं तो हमारे पास लैम्डा मैक्सिमम कितना आया, thirty six by five R, और लैम्डा मिनिमम कितना आया, फोर बाय आर। अब आगे इन दोनों की रेशो है, लैम्डा मैक्सिमम कितना है, thirty six by five R, lambda minimum क्या है, फोर बाय आर, तो वन बाय आर से वन बाय आर कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स। अब हमारे पास मैं जिन जिन को रेज कर रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ ये डिजिट बच रहा है, तो नाइन बाय फाइव ये रेशो आएगी किसकी, lambda maximum to lambda minimum की, और रीजन इसमें क्या हो जाएगा, विजिबल। ठीक है बच्चों, तो अब मुझे ज़रा कंफर्म करें कि आपको ये वाला बाल्मर सीरीज़ का सारा पैरामीटर अच्छे से समझ आ गया है। तो अब मैं चलता हूँ आगे <clears throat> कि मैंने ये लेक्चर कैसे डिज़ाइन किया हुआ। तो देखिए मैंने एक एक चीज़ इसमें लिख के रखी हुई है, लैम्डा का फॉर्मूला है, यहाँ पे स्पेक्ट्रल सीरीज़ मैंने साथ दी हुई है। ठीक है, ये हमारे पास लेट से लाइमन सीरीज़ आ जाती है, तो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है कि लाइमन सीरीज़ का लैम्डा मैक्सिमम कैसे फाइंड करना है और लैम्डा मिनिमम कैसे फाइंड करना है। लैम्डा मैक्सिमम के लिए यहाँ पे देखें स्मॉल जंप, और लैम्डा मिनिमम के लिए यहाँ पे बिगेस्ट जंप जो है वो मैंने मेंशन किया हुआ है। और अगली स्लाइड में मैंने ये सारी वैल्यूज़ कैलकुलेट करके निकाल कर भी रखी हुई हैं, प्लस इसमें लैम्डा मैक्सिमम टू मिनिमम की रेशो भी मैंने दी हुई है। और मज़े की बात, यहाँ पर एक शॉर्टकट आपको नज़र आ रहा है, ये ज़रा शॉर्टकट अपने पास लिखें फिर मैं इसका फ़ायदा बताता हूँ। P plus one square divided by two P plus one, P plus one का square divided by two P plus one, लिख के मुझे ओके रिपोर्ट देना जरा। हाँ जी बच्चों, डन। तो अब देखें इसका फ़ायदा क्या और इसका मज़ा क्या है। हो सकता है क्वेश्चन में आ जाए कि find the what is the ratio of maximum to minimum wavelength of Paschen series Brackett या पी फंड। तो बच्चों अब उतना टाइम तो होगा नहीं हमारे पास कि हम पहले पास्चन का लैम्डा मैक्सिमम निकालें, फिर उसका लैम्डा मिनिमम निकालें और फिर जाके उनकी रेशो फाइंड करें। तो उसका शॉर्टकट देखें, इस नाइन बाय फाइव को मैं मिटा के आपको शॉर्टकट पर अप्लाई करके देता हूँ। पी प्लस वन का square divided by two P plus one. Balmer का नंबर क्या है जी? बाल्मर का नंबर है टू, तो अब टू को यहाँ पे यूज करते हैं। टू प्लस वन का square divided by two P यानी two into two plus one, two plus one three, three का स्क्वायर नाइन, टू टू ज़ा फोर प्लस वन फाइव, आंसर आ गया। तो ये ऐसा शॉर्टकट फार्मूला है कि आप ये वाले लैम्डा मैक्सिमम मिनिमम नहीं भी निकालें किसी सीरीज के, सिर्फ सीरीज के नंबर पे गौर कर लें। लाइमन का नंबर वन, बाल्मर का टू, पास्चन का थ्री, फोर, फाइव। जरा मुझे जल्दी से ब्रैकेट सीरीज का मैक्सिमम टू मिनिमम रेशियो निकाल के दें, hurry up. Exactly twenty five by nine, good, very good, शाबाश।
ऑल डन, ठीक है। तो अब मैं आपको फाइनल एक टेबल पे लेकर जाता हूँ जहां पर मैंने ये सारी वैल्यूज निकाल के रखी हुई हैं, ठीक है। तो ये देखें, ये हमारे पास स्पेक्ट्रल सीरीज हो गई, स्पेक्ट्रल सीरीज का फॉर्मूला हो गया। फॉर्मूला में आपको खुद ही आइडेंटिफाई कर लेना है कि ये पी साइड है और ये दूसरी एन साइड है। अब देखें स्मॉलेस्ट वेवलेंथ लैम्डा मिनिमम, यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि एन की वैल्यू इन्फिनिटी है, और उसके बाद लॉन्गेस्ट वेवलेंथ जिसमें जो एन है वो पी से एक डिजिट ग्रेटर होगा, और उसमें ये इनको कैलकुलेट भी किया हुआ है। तो देखें वन ओवर आर मैंने क्या कहा था, 92, तो यहाँ पे मैंने सारी वैल्यूज नैनोमीटर्स में भी निकाल के रखी हुई हैं। अब मैंने आपको देखें बेसिक स्ट्रक्चर समझा दिया लेक्चर का बच्चों, इस बात पे गौर करना है। मैंने आपको बता दिया सीरीज को कैसे याद रखना है 1 2 3 के सीक्वेंस में, उनका लैम्डा मिनिमम, लैम्डा मैक्सिमम और उनकी रेशो के लिए मैंने आपको प्रॉपर प्रोसीजर भी बता दिया और शॉर्टकट भी बता दिया। तो अब आज का आपका मेन काम यही है कि आपको ये टेबल जो है वो बस आपको कह, कह दिया जाए कि भाई स्पेक्ट्रल सीरीज का टेबल बना दें, तो आपने वो टेबल जो है वो पूरी तरह प्रिपेयर करना आपको आता हो। आपने कोशिश करनी है कि ये वैल्यूज़ भी आप आइडेंटिफाई करें। और मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो 1875 नैनोमीटर वाली बात है ये भी एग्जाम्स में पूछी जा चुकी है। पास्चन सीरीज़ की जो लॉन्गेस्ट वेवलेंथ होती है, और आपकी चैप्टर नंबर 20 में जो स्टार्ट, अ, 2 से लेकर 6 तक न्यूमेरिकल्स हैं, 2 से लेकर जो 6 तक न्यूमेरिकल्स हैं ये आपने लाजमी सॉल्व करने हैं। न्यूमेरिकल 2 टू 6 ऑफ चैप्टर 20, ठीक है। तो मुझे ओके रिपोर्ट दे दें, यहाँ तक आपको अच्छे से समझ आ गई है कि स्पेक्ट्रल सीरीज में हमने क्या करना क्या। कल का लेक्चर हमारा बोहर एटॉमिक मॉडल पे होगा, आज के लिए सिर्फ स्पेक्ट्रल सीरीज को। जी बच्चों आसान है, मुश्किल तो नहीं है, बस ओके हो गया। तो ये टेबल अब हर बच्चे को ये टेबल जो है ना वो ज़बानी बनाना आता हो, और पहले 3 जो स्पेक्ट्रल सीरीज है ना इनकी तो आपने कंडीशंस को ज़बानी याद करना है।